हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। चलो स्टार्ट करते हैं। और ये क्लास होती है आपकी डेली कितने बजे? रात साढ़े आठ बजे, ठीक है। ये क्लास आपकी फिक्स है और आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप डेली का डेली यहाँ पर टेस्ट लगाते रहिए। 10 से 15 प्रैक्टिस सेट आप जैसे ही लगाएंगे आपके अंदर एक जुनून हो जाएगा कि नहीं, हिंदी में हम कुछ कर सकते हैं। अगर आप अगर जीरो भी हैं तो आप हीरो बनने की क्षमता रख सकते हैं। बस डेली का डेली टाइम आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो चलते स्टार्ट करते हैं। सभी को जय हिंद, सभी को वंदे मातरम। आवाज आ रही है ना? चलिए आवाज आ रही है तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहां पर आपका पहला प्रश्न दिया गया है, कबीर बहुत सुंदर दिख रहा था। अभी बताइए, पूछा गया है कि वाक्य में रेखांकित शब्द व्याकरण की दृष्टि है क्या। देखो यहाँ पर रेखांकित मतलब ऊपर आपको देखो एक रेखा खींच दी गई है और ये रेखा के बारे में पूछा गया है कि आपका है क्या। चलिए जवाब दीजिए, इसमें से जवाब सही क्या हो जाएगा। कुछ लोगों के जवाब तो यहाँ पर आ चुके हैं, क्योंकि जो आपने पढ़ा होगा तो आप बिल्कुल सही जवाब होगा। किसी का ऑप्शन सी है और किसी का ऑप्शन आपका डी भी है। अच्छी बात है, जवाब यहाँ पर अलग अलग आ रहे हैं, नहीं तो हमें बताने की जरूरत भी नहीं पड़ती। चलिए बिल्कुल सही जवाब आ गया ऑप्शन डी। जिसका भी जवाब यहाँ पर डी आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा कि जो सुंदर है, सुंदर उसका गुण है और गुण क्या होता है, विशेषण होता है। हमने आपको बताया था कि गुणवाचक जो होता है क्या होता है, विशेषण होता है। इस कारण से आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा, विशेषण। क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला है, पशुता शब्द उदाहरण है। पशुता शब्द उदाहरण है। तो देखो आपने पढ़ा होगा पशु, है ना। कभी-कभी आपने किसी व्यक्ति के बारे में देखा होगा जब बहुत अजीब तरीके से हरकत करता है, कहते हैं क्या यार जानवर वाले काम हरकत कर रहे हो, है ना, पशुता वाली कर रहे हो। तो यहाँ पर पशुता एक भाव को दर्शा रहा है, मतलब आपका जो जवाब है कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर बनेगा सी, भाववाचक संज्ञा है, ठीक है। ऑप्शन बने आपका सी नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, आमरण शब्द के प्रारंभ में, आमरण शब्द के प्रारंभ में लगे आ को व्याकरण की दृष्टि से क्या कहते हैं। चलिए जवाब दीजिए। ये जो आपका आ दिया गया है, है ना, अगर क्वेश्चन ये पूछे कि जो आमरण है इसमें से जो आपका आ है, है क्या, तो भाई ये लगा है एक्स्ट्रा वर्ड और यही एक्स्ट्रा क्या है, तो आपका ये है आपका कौन सा, बिल्कुल सही जवाब आ गया है। ऑप्शन आपका बी को लॉक कर देते हैं, आपका उपसर्ग हो जाएगा, क्योंकि यहां पर मरण शब्द तो एक मूल अर्थ है ना, इसका जो मूल आपका अर्थ है वो आपका मरण आपका हो गया, मूल जो आपका इसमें निकलेगा वो क्या निकलेगा, मरण, और आ लगा दिया गया है, यही इसका क्या हो जाएगा, उपसर्ग हो जाएगा, मतलब हो जाता है मरण तक, है ना, इसका अर्थ होता है मरण तक। क्लियर हो गया है। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा स्पीड में ही रहेंगे, ठीक है। चलिए कह रहा वह खाता होगा, इस वाक्य की क्रिया किस काल की है। चलिए लाइक करिए जल्दी से, सभी लोग यहाँ पर जुड़ जाइए, शेयर भी कर दीजिएगा जो लोग अभी जुड़े हैं। चलिए चलिए टाइम आपको पता है, रात साढ़े आठ बजे क्लास होती है डेली। चलिए तो बताइए, वह खाता होगा, यहाँ पर देखो दिया है होगा, है ना, होगा, यही आपको बता रहा है कि आपका संदिग्ध होगा। क्या होगा भाई? संदिग्ध वर्तमान काल होगा या भूतकाल होगा, ये बताइए। बताइए संदिग्ध भूतकाल होगा या वर्तमान काल होगा, क्योंकि दिक्कत इसी पर आ रही है। चलिए यहाँ पर जवाब आ रहा है, कह रहे हैं फोर का ऑप्शन बनेगा यहाँ पर डी नंबर, बिल्कुल सही है, क्योंकि अभी क्रिया पूरी नहीं हुई है और बात हो रही है प्रेजेंट की, ये पास्ट की तो हो नहीं रही है, तो ऑप्शन बने कौन सा, संदिग्ध वर्तमान काल, इसका जवाब फोर का बन जाएगा डी नंबर। आते हैं अगले प्रश्न को, पाठक का बहुवचन क्या होता है? पाठक का बहुवचन क्या होता है? चलिए पाठक का, तो देखो पाठक में क्या लगाते हैं, गण का प्रयोग करते हैं, तब आपका बन जाता है बहुवचन, ठीक है, पाठक गण, है ना, तो यहां पर जवाब बनेगा आपका बी नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए आते हैं अगले प्रश्न को, प्रश्न आपसे अगला है, निम्नलिखित में से गुरु शब्द का स्त्रीलिंग कौन सा हो जाएगा? गुरु शब्द का स्त्रीलिंग कौन सा हो जाएगा? गुरुवती हो जाएगा, गुरुवाइन हो जाएगा, गुरुवानी होगा या गुरुनी बनेगा? क्या जवाब बनेगा? हमने आपको बताया है हर एक चीज का कहीं ना कहीं स्त्रीलिंग बनता है, लेकिन किसी में नर भी लग जाता है, किसी में मादा भी लग जाता है, अगर नहीं बनता है तो, है ना। जैसे आपने पढ़ा होगा कोयल, है ना भाई, कोयल पढ़ा है, कोयल तो आप चाहे कोयला हो चाहे कोयली, मतलब समझ रहे हो नर हो या मादा, जब भी उसे प्रकट करेंगे तो हम नर और मादा को ही बोलकर प्रकट करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो दिया है गुरु, गुरु का होता है गुरुवाइन, जो कि आपका जवाब भी बिल्कुल आ गया है बी नंबर गुरुवाइन, है ना। सेठ है तो सेठाइन होगा, है ना, और गुरु है तो गुरुवाइन होंगे, और प्रधान है तो प्रधान होंगे, ऐसे होते हैं नॉर्मल साफ हमेशा ही देखते हैं। चलिए आते हैं अगला प्रश्न, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से होते हैं? और ऊष्म व्यंजन उन्हें कहते हैं जब हमारे पेट से ऐसे निकलते हैं रगड़ खाते हुए, उनमें ऊष्मा ज्यादा होती है। और ऐसा हम नहीं कह रहे हैं कि हर एक वर्ण में क्या ऊष्मा होती नहीं है, हर एक में होती है। गर्मी इसका एहसास आपको सर्दियों में होता है, जब भी कुछ बोलते हैं तो आप हर एक शब्दों के साथ, हर एक लफ्जों के साथ आपकी धुआं निकलता है, इससे पता चलता है कि हर एक शब्द क्या होते हैं, गर्म होते हैं। लेकिन यहाँ पर जो मतलब होता है कि शरीर के विभिन्न अंगों से रगड़ खाते हुए जब बाहर निकल कर आते हैं उन्हें बोलते हैं क्या, आपके उस व्यंजन। ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा, सा सा सा। और होते कितने हैं, तो आपके चार होते हैं। उम्मीद है ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, हिंदी वर्णमाला में अंक और आहा क्या है? अंक और आहा क्या है? चलिए जवाब दीजिए, सही क्या हो जाएगा। बहुत अच्छी बात है कि आपने जवाब बिल्कुल सही दे दिया है, बिना इंतजार किए आपका जवाब आया है अयोग्यवाह। याद रखिए अंक और आह क्या होते हैं, अयोग्यवाह होते हैं, मतलब ना तो ये ध्वनियां स्वर में आती हैं और ना ही व्यंजन में आती हैं, फिर भी इनका वहन करती हैं, है ना। एक आपके किशोरी वाजपेयी नाम सुना होगा, ये पंडित किशोरी वाजपेयी ने इनकी स्वतंत्र गति नहीं माना है, ना ये स्वर है ना ही व्यंजन है, लेकिन इनका जो प्रयोग होता है वो लिखने में हम लोग जरूर कर लेते हैं, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं, प्रस्ताव से पूछा गया है, कह रहा है ता का उच्चारण स्थान कौन सा है? ता का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, प्लेलिस्ट के माध्यम से और भी वीडियो देखिए ताकि आपकी हिंदी में पकड़ जल्दी से जल्दी कवर हो जाए और पकड़ आपकी मजबूत बन जाए, ठीक है। चलिए यहाँ पर नौ का ऑप्शन आ चुका है और कह रहे हैं इसका ऑप्शन बनेगा आपका आपका डी नंबर। अच्छी बात है। ता देखो जैसे ही आपने ता बोला है तो जो आपका जीभ है, जीभ का रिएक्शन कहाँ जा रहा है, जीभ आपकी जा रही है कहाँ पर, दांत में स्पर्श हो जा रही है ना, दांत में जा रही है ना, तो आपका जवाब हो जाएगा कौन सा, यहाँ पर डी हो जाएगा, दंत से संबंधित है। वहीं पर तालु क्या होता है, चा वाला वर्ग, जो चा वर्ग होता है वो आपकी जीभ को, मतलब जीभ होती है तालु को स्पर्श कर देती है। कंठ होता है का वर्ग में होता है, ज्यादा से ज्यादा प्रेशर आपके कंठ पर होता है, ठीक है ना, मतलब जो भी वर्ण निकलते हैं वो कंठ पर ज्यादा लड़खड़ाते हुए निकल कर आते हैं, ठीक है। मूर्धा वाला होता है टावर नंबर, जिस पर अगर आप ज्यादा समय तक अगर सांस को रोक लेते हैं तो आप मूर्छित होने की संभावनाएं भी बन जाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, हथियाना में कौन सी क्रिया है। चलिए बताइए भाई, हथियाना में कौन सी क्रिया है। दस का जवाब देना है, उम्मीद है इस प्रश्न जो आपका है सबका सही होना चाहिए। देखो कह रहा है नाम धातु, तो देखो ये है आपकी कौन सी डी नंबर नाम धातु है। हाथ से हथियाना, ला से लतियाना, बात से बतियाना, ये सभी क्या होते हैं तो आपके धातु, और धातु जो शब्द बना है वो भाष धातु से बना है, है ना। संस्कृत जो आपका मूल भाषा है वहीं से निकलकर आपकी सभी आई हैं, तो इस कारण से ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, ठीक है। कोई भी शब्द अगर आपका बना है तो मूल भाषा अर्थात संस्कृत से ही निकलकर आपके आए हैं और संस्कृत में ही मूल शब्दों से उत्पत्ति आपकी हुई है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द चंद्रमा का समानार्थी है। चलिए बताइए चंद्रमा का समानार्थी इनमें से कौन सा है। चलिए जवाब आ गया है, मतलब समझ रहे हो समानार्थी ये कह सकते हैं पर्यायवाची, है ना। चलिए तो वहां पर इंदु दिया है, रश्मि दिया है और अंश दिया है और आपका दिनेश दिया है। चलिए बताइए ग्यारह का जवाब आ रहा है ऑप्शन ए नंबर। चलिए ए नंबर आ रहा है तो हम आपके ऑप्शन को लॉक कर देते हैं, आपका जवाब बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर इंदु बन जाएगा, क्या बन जाएगा कि इंदु चंद्रमा का पर्यायवाची होता है। साथ में और भी होते हैं, साथ में और क्या होते हैं, जैसे आपने पढ़ा होगा सुधाकर, क्या पढ़ा है आपने, सुधाकर पढ़ा है, शशांक भी पढ़ा होगा, राकापति भी पढ़ा होगा, सुधांशु भी पढ़ा होगा, शशि भी पढ़ा होगा, मृगांक भी पढ़ा होगा, कलानिधि भी पढ़ा होगा, है ना, ये आपके हैं। लेकिन भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि आपका कौन सा है, जैसे कि आपका होता है दिनेश, दिनेश किसका होता है, दिनेश होता है आपका सूर्य का, किसका होता है, सूर्य का होता है। वहीं पर जो आपका रश्मि दिया है, रश्मि किसका है, तो ये किरण का होता है ना, किरण का होता है या अंश कह सकते हैं, ठीक है ना। जो आपका रश्मि है और अंशु है किसका है, ये किरण का पर्यायवाची है। ये तीनों पॉइंट क्लियर हुए तो आगे बढ़ लेते हैं। प्रयुक्त विकल्पों में से लोकोक्ति को पहचानिए। चलिए बताइए, लोकोक्ति, मुहावरा दोनों को हमने बताया है। चलिए तो यहाँ पर याद रखिएगा, कह रहा है तिल का लड्डू बनना, तो भाई लोकोक्ति ना शब्द इसमें भी आ रहा है। घाट घाट का जूस पीना, भाई घाट घाट का पानी पीना होता है, बात कोई दिक्कत नहीं है, इसमें परेशान ना होइएगा, है ना। तो यहाँ पर यह भी पॉइंट आपका कहीं ना कहीं आपका सही है। कह रहे टेढ़ी उंगली से अचार निकालना या घी निकालना, ये भी हम लोग कह सकते हैं, ठीक है, चाहे अचार निकालो चाहे घी निकालो, बात तो वही हो रही है ना। कह रहा आ बैल मुझे मार, आ बैल मुझे मार, ये कह सकते हैं कि आपका लोकोक्ति नहीं है भाई, ठीक है। आ बैल मुझे मार ये सही लोकोक्ति है, हाँ अच्छा ये सही लोकोक्ति है। मतलब यहाँ पर ये पूछा गया था कि सही लोकोक्ति क्या है, वैसे देखो इसमें होना चाहिए सही लोकोक्ति कौन सी है, सही।
तो यहाँ पर देखो ये मुहावरा कह रहा है तिल का लड्डू बनना, तो तिल का लड्डू बनना ये शब्द कह सकते हैं, मतलब थोड़ा अजीब से बोल दिया गया है, है ना। फिर क्या है घाट घाट का पानी पीना, देखो हमने बताया पानी पीना, टेढ़ी उंगली से अच्छा निकला। कुल मिला के ये जो आपके शब्द हैं इनमें से गलतियां हैं, गलतियां कह सकते हैं ये एक्स्ट्रा वर्ड आपके जोड़े गए हैं उनको घुमाने के लिए, ठीक है ना। सही लोकोक्ति बनेगी आपके डी नंबर, आ बैल मुझे मार, ठीक है, क्योंकि अदर जो आते हैं वो मुहावरे में आते हैं और मुहावरे भी क्या है आपके गलत दिए गए हैं कुल मिला के, अब आप समझ गए होंगे, ठीक है ना। इसका ऑप्शन डी होगा, सही लोकोक्ति पूछा गया था, इस कारण से ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। चलिए आगे आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है। सभी को गुड इवनिंग, सभी को नमस्कार। चलिए टाइम से आया करिए, अपना टाइम फिक्स है। चलिए बताइए, दूर के ढोल सुहाने लगना, बहुत लोग कहते हैं अपना टाइम आएगा, है ना। काफी लोगों का टाइटल है, लोगो है, अपना टाइम आएगा। टाइम कब आएगा? जब आप लोग टाइम सही समय से दोगे। अगर अपने समय का प्रयोग सही समय से कर लिया तो टाइम जरूर आएगा, लेकिन अगर अपना टाइम सही से नहीं प्रयोग किए तो आपका आने वाला कल टाइम नहीं, वो तो बस टी शर्ट में लगा हुआ लोगो ही समझ में आएगा कि अपना टाइम आएगा, काम नहीं आएगा। मेहनत करना शुरू करिए ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। चलिए बताइए भाई, कह रहे दूर के ढोल सुहाने लगते हैं, दूर के ढोल सुहाने लगना मतलब इसका जवाब बने कौन सा? ऑप्शन बी हो जाएगा, अनदेखी वस्तु भाना, ठीक है, अनदेखी वस्तु आपकी भाना, ठीक है। तो जवाब क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका बी हो जाएगा, क्योंकि अदर में देखा जाए कह रहे दूर की ढोल दूर से अच्छी सुनाई पड़ती है, ये हो जाएगा। कानों सुनी बात पर विश्वास करना या परिंदा अच्छा नहीं लगना, तो भाई यहाँ पर जवाब क्या बनेगा? ऑप्शन आपका बी हो जाएगा जो राइट है। चलिए अगला है, सुसुप्त का विलोम शब्द क्या है? सुसुप्त का विलोम शब्द बताइए। सुसुप्त का विलोम आपका जवाब यहाँ पर आ चुका है, सुसुप्त का विलोम हो जाएगा आपका कौन? जागृत। आपने नाम सुना होगा, सुसुप्त मतलब होता है सोना। क्या हो गया? सोना। जैसे ज्वालामुखी होता है ना, ज्वालामुखी होता है कुछ समय के लिए क्या होता है? शांत होता है, फिर अचानक से उद्गार हो जाता है, तो वही होता है सुसुप्त ज्वालामुखी, है ना। फिर आपका दिया जागृत मतलब जो होता है हमेशा एक्टिव रहता है, मतलब कह सकते हैं कि जो आपका जागृत ज्वालामुखी होता है। क्लियर हो गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दिए गए रेखांकित अक्षर वाले शब्द का विपरीत आपको बताना है। अनुकूल दिया है और अनुकूल का विपरीत बनता है क्या है? आप सभी का जवाब आ गया है। यहां पर आंसर ये हो जाएगा प्रतिकूल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। कह रहा आपसे यहाँ पर बलराम का पर्यायवाची क्या होगा? बलराम का पर्यायवाची क्या होगा? डायरेक्ट में यहाँ पर बताना है, इसका जवाब क्या हो जाएगा। चलिए बलराम का पर्यायवाची याद रखिए बलभद्र। क्या होता है? बलभद्र आपका जवाब आ गया है, बिल्कुल सही है। बड़ा अच्छा लगा कि आपका जवाब हमारे बोलते ही आपका समझ में आ गया। बलभद्र होता है, है ना। यहाँ पर कह सकते हैं बलभद्र को हम लोग और भी जानते हैं, दो तीन नामों से जानते हैं, जैसे कि बोला गया है बलबीर। बलबीर नाम सुना है ना? बलबीर किसी का अपने गांव में नाम सुना आपने? वो भी बलराम ही है, ठीक है ना। अगर आपने हला युद्ध हल लिए रहते थे वो भी वही है, है ना। रेवती रमण ये भी आपका है, हलधर इन्हीं के आपके हैं, ठीक है ना, याद रहेगा। चलिए यहां पर देखो दिया है प्रजापति। प्रजापति किसका होता है? प्रजापति होता है ब्रह्मा का पर्यायवाची, ठीक है ना। वहीं पर अगर हम आपसे बात करें जो लिया है बलाहक और आपका दिया गया बलाहक, बलाहक होता है बादल का पर्यायवाची, ठीक है। चलिए आते हैं अगले प्रश्न को। प्रश्न आपसे अगला है, दिए गए वाक्य में एक रेखांकित शब्द है उस शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग किस कोटि का आपका चिन्हित करना है। कह रहा है विद्यालय का उप प्रधानाचार्य जिम्मेदार होता है। ये प्रश्न हमने आपको बताया भी था कि ये जो उप प्रधानाचार्य उपसर्ग है ये किस प्रकार का है, ये है आपके तत्सम उपसर्ग में आता है। किसमें? तत्सम उपसर्ग में आता है। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला है ला प्रत्यय है। ला प्रत्यय जो है वो कैसा है? चलिए ला प्रत्यय याद रखिए, अगर नया प्रश्न मिले तो आप तुरंत उसे नोट करिएगा, ठीक है। ला प्रत्यय जो आपका है ये कैसा है, तो ये है आपका ऑप्शन राइट, ये हो जाएगा ए नंबर। ये है कर्ता कारकी है। कैसा है? कैसा है? कर्ता कारकी, मतलब जैसे होता है गमला, शीतला, अगला, मंझला, पिछला, ये कर्ता पर फोकस होते हैं। यहाँ पर कर्ता होते हैं, इस कारण कर्ता आपका हो जाएगा कर्ता कारकी आपका प्रत्यय है, ठीक है। कर्ता के साथ ही लगे मिलेंगे आपको, फोकस कर्ता पर ही होगा। अगला है दो समीपवर्ती वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है वो कौन सा होता है? चलिए दो समीपवर्ती वर्णों के मेल से, और वर्णों के मेल से जब भी वर्ण मिलेंगे तब क्या बनेगा? तब कहेंगे सर यहाँ पर जवाब बनेगा डी नंबर। यही तो बोलोगे ना, जब भी होता है देखो क्या होता है उसमें से, तो वर्णों का मेल होता है, जैसे आज छोटा है और आपका छोटा है, तो भाई वर्णों का ही तो मेल हुआ है। वर्ण मतलब होता है एक ही तो होता है ना, वर्ण तो एक ही होता है ना, अदर तो होते नहीं है। हाँ अगर हम ये बोलते हैं शब्द, तो भाई शब्द होते हैं समास, जब दो शब्द मिलते हैं तब आपके समास बनते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद कौन सा हो जाएगा? पसंद आए तो लाइक शेयर करते रहिएगा, ठीक है। चलिए बताइए, अन्वेषण का शुद्ध संधि आपका बताना है, 20 नंबर देना है अन्वेषण। मतलब यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमने आपको बताया था कि वर्ण को देखकर आप जवाब दीजिए संधि कौन सी है, तो यहाँ पर देखो वा के साथ आधा अच्छा लगा है, या के साथ आधा अच्छा लगा है, तो ये 100% है कि वो जो संधि होगी यण संधि होगी। कौन सी है? यण संधि। तो ये तो यण संधि फिक्स हो गई कि बात हाँ फिक्स है। अब यहाँ पर दिया है कि इसका बनेगा क्या, बनेगा क्या, तो ये बनेगा अनुधन एषण। क्या बनेगा? अनुधन एषण, डी नंबर। अगला प्रश्न दिया है उत धन ज्वल की संधि से बना शब्द क्या है? बिल्कुल इजी है, बहुत इजी है, हमेशा से आपने पढ़ा है उज्जवल। क्या पढ़ा है? उज्जवल पढ़ा है, तो आपका जवाब यहाँ पर 21 का आ गया है डी नंबर, तो जवाब बिल्कुल सही है, उज्जवल इस प्रकार से लिखा भी जाता है। अगर पूछे कि शुद्ध वर्तनी, तो यही आपका यहाँ पर 100% शुद्ध भी है। आते हैं अगले प्रश्न को, शुद्ध वर्तनी पूछा गया है कवित्री। अब ये प्रश्न का जवाब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, इसे हम नहीं जवाब देंगे, आप लोग इसे का जवाब सही दोगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। जो लोग ऑफलाइन देख, देख रहे हैं वो लोग भी कमेंट करें, ठीक है, और साथ में जो ऑनलाइन देख रहे हैं ना, तो वो लोग भी यहाँ पर कह सकते हैं कि जब भी क्लास खत्म हुआ करे तो ऑफलाइन कमेंट जरूर किया करें, इससे थोड़ा सा परिचय बनता है। जो लोग नए होते हैं उससे भी परिचय होता है कि हाँ आप लो-, आप लोग ऑफलाइन कमेंट किए हैं, क्योंकि ऑफलाइन कमेंट हमारे डायरेक्ट पास आते हैं, हमारे पास डायरेक्ट आते हैं, उस वीडियो के जो आते हैं तुरंत हमारे पास आते हैं। लेकिन ऑनलाइन के कमेंट ऑनलाइन जिसे खत्म वो खत्म हो जाते हैं, ठीक है ना। वहाँ ना टीचर कोई देखता है ऑनलाइन क्या आया है क्या नहीं आया है, लेकिन ऑफलाइन जो भी आपके कमेंट होते हैं धन्यवाद थैंक्स जो भी बोलते हैं वो हमारे पास आते हैं और हमें पता भी चलता है, ठीक है। चलिए बताइए, यहाँ पर प्रश्न दिया है अशुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। अशुद्ध वर्तनी, अशुद्ध वर्तनी की अगर हम बात करते हैं तो आपका जवाब क्या हो जाएगा? कह रहा है साधु तो बिल्कुल सही है, शून्य भी सही है, सांसारिक भी सही है। यहां पर दिया है हस्ताक्षेप, क्या दिया भाई? हस्ताक्षेप। अब ये बताइए कि आप कह रहे हो कि ऑप्शन डी होगा, भाई हम मान लिए हस्ता हस्ताक्षेप जो आपका है वो आपका अशुद्ध है, ये बताइए कैसे लिखेंगे, कैसे लिखेंगे? तो आप कहोगे कि सर यहाँ पर गलती ये है कि जो आपका बड़ा ता है ना, वो बड़ा ता नहीं होगा, वो छोटा ता का प्रयोग किया जाएगा, हस्तक्षेप होता है। क्लियर हो गया है? तो बस आगे बढ़ते हैं, काहे का टाइम वेस्ट करें। चलिए समूह अर्थक शब्द का चयन करिए, मतलब समूह, ये क्वेश्चन आपका देखो मिला था शायद, है ना, कुछ क्वेश्चन ऐसे लग रहे हैं जैसे प्रैक्टिस बहुत जल्दी अभी हुआ था, वैसे तीन महीने प्रैक्टिस एक पहले करा चुके हैं, ठीक है। चलिए समूहार्थक शब्द का चयन करना है, तो समूह में क्या होता है, जहाज है, बेड़ा है, केवट है और आपका नाव है। चौबीस का ऑप्शन आपका जवाब क्या हो जाएगा, तो भाई बेड़ा, बेड़ा में ही तो आपके होते हैं ना, ऑप्शन आपका बी बन जाएगा। आते हैं अगले प्रश्न को, प्रश्न आपसे अगला है, नीचे दिए गए शब्द युग्म के सही अर्थ आपको बताना है। यहाँ पर कह रहा है अभिराम, फिर कह रहा है अविराम, है ना, कह रहा है अभिराम फिर अविराम कह रहा है। चलिए हम यहाँ पर मान लेते हैं कि जो आपका अभिराम है, क्या भाई अभिराम है, अभिराम मतलब होता है कि अभिराम फिर आपका अविराम, अविराम मतलब होता है लगातार। एक शब्द समझिए कि इसका होता है लगातार, और लगातार से जवाब यहाँ पर लिखा है तो अभिराम मतलब हो जाएगा सुंदर, तो आपका जवाब पच्चीस का बनेगा डी नंबर। वैसे भी हमने बताया था कि अगर तुक्का भी लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, कैसे कि यहाँ पर दो आपके जो होते हैं लगभग एक जैसे होते हैं, बस अरेंज करना होता है कौन कहाँ पर सेट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, बेमेल शब्द का चयन करना है, बेमेल शब्द का चयन करना है छब्बीस नंबर में। चलिए यहाँ पर दिया है आभूषण, तो हमें तो यहाँ पर सही है, अलंकार भी सही है, जेवर भी सही है, यहाँ पर दिया है नागर, तो भाई तीन के जो अर्थ होते हैं वो सेम ही होते हैं, इस कारण यहाँ पर ए बी सी एक सेम है, लेकिन नागर यहाँ पर क्या है, ये सेम नहीं है, नागर सेम नहीं है, ठीक है ना। और यहाँ पर आते हैं अगला प्रश्न, कह रहा है आपसे जिसकी भुजाएँ घुटनों तक लंबी हों, जिसकी भुजाएँ घुटनों तक लंबी होती हों, क्या बोलेंगे? गांधी जी। गांधी जी थे, मतलब उनके हाथ जो थे वो कह सकते हो घुटनों तक थे, ठीक है, मतलब वो अपने घुटनों को छू लेते थे, ठीक है। और ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं क्या, अजान बाहु बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अजान बाहु। लेकिन कौन सा जवाब यहाँ पर आजान बाहु, कौन सा ऑप्शन बनेगा बी नंबर, आजान बाहु बोल देंगे, ठीक है, क्लियर हो गया है। चलिए तो आगे बढ़ लेते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए उसे क्या कहते हैं? जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए उसे क्या कहते हैं? देव सर बोलते हैं क्या? बताइए भाई, जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए उसे देव सर बोलते हैं, और जो शीघ्र नाराज हो जाए उसे भी देव सर बोलते हैं, क्या बोलेंगे? चलिए भाई, तो यहाँ पर जवाब आ गए हैं, कह रहे इसका ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका डी नंबर। कह रहे हैं आशुतोष होता है, क्या होता है? आशुतोष होता है। याद रखिए जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए उसे क्या बोलते हैं? आशुतोष बोलते हैं। क्लियर हो गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, जनतंत्र शब्द निम्नलिखित में से किस समास प्रकार के अंतर्गत आपका है? बताइए भाई, यहाँ पर कह रहा है कि जनतंत्र शब्द निम्नलिखित में से किस समास प्रकार के अंतर्गत आता है? चलिए बताइए उनतीस नंबर में। तो देखो जनतंत्र, जनतंत्र जो होता है वो क्या होता है? संबंध तत्पुरुष। क्या होता है? संबंध तत्पुरुष होता है। इसका राइट आंसर आपका बनेगा कौन सा? सी। कैसे? तो जन का तंत्र, इसे बोलेंगे, क्या बोलेंगे? जन का तंत्र। और का शब्द क्या है भाई? यही तो आपका संबंध दर्शा रहा है ना, यही तो दर्शा रहा है ना, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। चलिए आगे आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, क्या आपसे यहाँ पर कि नीचे लिखे गए वाक्यों में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? चलिए कौन सा वाक्य शुद्ध है यहाँ पर लॉक करिए।
तीस का ऑप्शन कौन सा बनेगा? पहला कह रहा है इन दस वर्षों में देश ने काफी प्रगति की है। अच्छा, तो यहाँ पर देखो प्रगति तो सही है, प्रगति ये भी सही है, प्रगति ये भी है, प्रगति ये भी है, प्रगति, अच्छा सही है। तो इन दस वर्ष में, वर्ष देखो यहाँ पर वर्षों दिया गया है, यहाँ पर वर्ष है, वर्ष है, तो ये वर्ष चले गए, ये वर्ष चले गए, क्योंकि वर्षों की बात होती है। अब यहाँ पर जब ये खत्म हो गया, ये खत्म हो गया, तो डी नंबर आता है कि इन दस वर्षों में देश ने काफी प्रगति करना है। तो भाई करना है ये आपका गलत हो गया ना, तो यहाँ पर जो आपका जवाब है ए नंबर आपका हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गया है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, जो भाव मन में केवल अल्पकाल तक संचरण करें और चले जाएं उन्हें क्या कहते हैं। हमने आपको बताया था कि कोई व्यक्ति अगर गुस्सा होता है, नाराज होता है, है ना, या आक्रोशित होता है, प्यार आता है, घृणा आती है, ये हमेशा नहीं बने रहते हैं, ये एक्टिविटी हमेशा नहीं होती है, मात्र ही कुछ समय के लिए होती है और कुछ समय के बाद चले जाते हैं। ये आपकी आपके कह सकते हैं हृदय में बैठ नहीं जाते हैं, ठीक है ना, ये चले जाते हैं। और ऐसी चीज को क्या बोलते हैं, संचारी भाव बोलते हैं। संचारी भाव जो संचार करते हैं, आपकी भावनाओं को संचार लाते हैं, गति प्रदान करते हैं, इन्हें बोलते हैं संचारी भाव। संख्या बोलेंगे तो संख्या बोलोगे कि आपके तैंतीस होते हैं सर, कितने, तैंतीस हो जाएंगे। क्लियर हो गया। चलिए तो आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित पंक्तियों में से कौन सा रस है। एक और अजगर है लख, एक और मृगराय, विकल बटोही बीच में ही परियो मूर्छा खाए। अब देखो एक साम एक की तरफ आपको क्या दिया है, अजगर भी दिए गए हैं, एक और मृग भी दिए हैं। अब ऐसी स्थिति में आपके समय आपके हृदय में क्या आएगा, थोड़ा सा कह सकते हैं डर पैदा होगा। क्या होगा, डर पैदा होगा। और जब डर पैदा होगा तो अल्पकाल के लिए होगा, मतलब भयानक रस होगा, भय रस यहां पर आपका आ जाएगा, ठीक है। भयानक रस आपका जवाब हो जाएगा आपका ए नंबर, ठीक है। चलिए, अब ऐसा तो नहीं है कि जीवन भर भड़बड़ाते रहोगे, ऐसे तो होगा नहीं है। जितनी देर आपके सामने मुसीबत आई है तभी तो भड़बड़ाओगे, ऐसे तो भड़बड़ाना नहीं है, है ना, फिर तो आप मस्ती करते रहोगे। चलिए बताइए, कुंडलियां छंद किन दो छंदों से मिलकर बना होता है? कुंडलियां छंद किन दो छंदों से मिलकर बना है? हमने आपको बताया था कुंडलियां, कुंडलियां जो आपकी होती है, कुंडलियां में आपकी होती है कह सकते हैं छह, है ना, छह आपके चरण होते हैं कुंडलियों में। पहला और अंतिम वर्ण एक बिल्कुल मतलब जहां से स्टार्ट होती है उसी वर्ण से अंत भी होता है। अब यहां पर पूछा है कि बनता किससे है, तो आपका जवाब 33 में कौन सा बनेगा। चलिए भाई बी नंबर आ रहा है तो हम आपके ऑप्शन पर फोकस करते हैं और ऑप्शन आपका बी यहां पर लॉक भी करते हैं। ऑप्शन बी आपका जवाब यहां पर हो जाएगा लॉक, ठीक है। अगर हम आपसे बोले कि इसमें से, इसमें से जो आपकी होते हैं टोटल कितने होते हैं, तो आपकी 24 मात्राएं होती हैं। कितने होती हैं, 24 मात्राएं आपकी होती हैं, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ लेते हैं कि निम्नलिखित पंक्तियों में से कौन सा अलंकार है। चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जल थल में। अब यहां पर बताइए कौन सा आपका अलंकार हो जाएगा, कौन सा अलंकार हो जाएगा।
चलिए, यमक अलंकार है, उपमा अलंकार है, अनुप्रास अलंकार है या श्लेष अलंकार है, कौन सा है? जवाब दीजिए, जल्दी से जवाब दीजिए, लॉक करिए सभी लोग। चलिए जवाब आगे हैं बी नंबर, कह रहे हैं उपमा अलंकार होगा, कोई रहे अनुप्रास अलंकार होगा। तो देखो यहाँ पर है चारु चंद की चंचल किरणें, मतलब आपका जवाब है कौन सा? सी नंबर, क्योंकि यहाँ पर वर्णों की आवृत्ति बार बार हुई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से संयुक्त वाक्य का चयन करना है। संयुक्त वाक्य की भी कुछ अपनी पहचान होती है और अपना भी एक पहचान बनाया है किसने? संयुक्त वाक्य ने। क्या पहचान होती है भाई बताइए, क्या पहचान होती है? तो कह सकते हैं कि यहाँ पर जब दो या दो से अधिक साधारण वाक्य जब समान अधिकार में समुच्चय बोधकों के साथ जुड़ते हैं, कौन कौन वर्ण मिलेंगे? आपको वर्ण मिलेगा पर, आपको मिलेगा किंतु, है ना, क्या मिलेगा? किंतु मिलेगा, आपको मिलेगा यहाँ पर और भी मिलेगा या मिलेगा। अगर ऐसे शब्द जुड़े मिल जाए तो आँख मूंद कर गोली मार देना और आंसर एक ले लेना। आपका जवाब बिल्कुल सही आ गया है। कह रहे इसका राइट आंसर आपका 35 का जवाब आ गया है, ऑप्शन आपका सी। तो बिल्कुल जवाब है यहाँ पर आपका दिया गया है कौन सा, और नंबर आपका मिल जाएगा। और मैक्सिमम क्वेश्चन आपको और से ही मिलते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला है संबंध कारक का चिन्ह बताइए। संबंध, संबंध क्या होता है? संबंध क्या होता है भले बताइए जल्दी से। संबंध बिल्कुल सही है, काकी के रारी रे नानी ने, है ना, काकी के अगर ना मिले तो भाई रारी रे जरूर मिलेगा, है ना, सारी में पहुंच, मत पहुँच जाना, रारी रे है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से तत्सम शब्द क्या है? तत्सम शब्द शुद्ध संस्कृत के शब्द होते हैं, है ना। और यहाँ पर देख सकते हैं रा जहां भी उड़ा हो, जहां भी रा उड़ा हो वही जवाब हो जाएगा तीर्थ, है ना, जवाब बनेगा ऑप्शन डी तीर्थ हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं, अज्ञान का तद्भव शब्द आपको बताना है। अज्ञान का तद्भव शब्द आपको बताना है, क्या बनेगा? तो अज्ञान का तद्भव क्या होता है? अनजान होता है या अजान होता है? बताइए भाई। इस प्रश्न में काफी लोग यहाँ पर मूर्छित हो जाएंगे, ऐसे प्रश्न में यहाँ पर गलती होने के चांस हो जाते हैं। अनजान लिख तो सभी लोग सही लिख रहे हैं, लेकिन क्या है सही ये नहीं पता है किसी को। चलिए यहाँ पर हमें यही बताना पड़ेगा क्योंकि सस्पेंस में क्वेश्चन आ चुका है, ए और बी पर आ रहे हैं। याद रखिए अजान होता है, अनजान मत लगाइएगा। अज्ञान का तद्भव शब्द अजान बनता है। क्या बनता है? अजान बनता है। इसका लॉक किया जाएगा आंसर बी को। किसे? बी को लॉक किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पर जो अनजान है ना, आप लोग सोच रहे हैं अनजान, तो अनजान ये अनजाना का देशज है। किसका? अनजान, अजाना का। किसका? अजाना का। अगर आपके पास होता अजाना, अजाना, तब हम लोग बोलते थे, ठीक है ना, ये इसका बन जाता। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए आते हैं अगले प्रश्न को, ये आपको दिया भी गया है ना, इसका ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला दिया है भारतीय संविधान में हिंदी भाषा को मान्यता कब प्रदान की गई? चलिए भारतीय संविधान में हिंदी भाषा को मान्यता कब प्रदान की गई? चलिए उनतालीस नंबर में, और उनतालीस की अगर बात करते हैं तो आपका जवाब बिल्कुल सही होना चाहिए चौदह सितंबर। और एग्जामिनर भी बहुत ही चालाक होता है, है ना, कि कहीं ये रट्टा तो नहीं मार के आ गए भाई साहब, यहाँ पर पंद्रह सितंबर दिया, पंद्रह तो होगा ही नहीं किसी हालत में। अब चौदह सितंबर यहाँ भी है, चौदह यहाँ भी है, लेकिन अगर आपने थोड़ा भी सही से पढ़ा होगा कि नहीं सर चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। कब? उन्नीस सौ को आपको हुआ था, तो आपका जवाब यहाँ पर ए हो जाएगा। पचास मत लगाइएगा, उनचास ही लगाइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी से रिलेटेड जुड़ा हुआ है क्वेश्चन कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को शासकीय भाषा घोषित की गई है। शासकीय भाषा है तो अच्छी बात है। यहाँ पर देखो बताइए कौन सा आर्टिकल आपका हो जाएगा। आपको पहले एक पता होना चाहिए कि आपकी जो हिंदी आपका है भाषा का उल्लेख है वो किस भाग में है, तो आपका भाग आता है सत्रह। कौन सा है? भाग सत्रह में वर्णन किया गया। किसमें? भाग सत्रह में, जो कि अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में संघ की भाषा का उल्लेख किया है। लेकिन तीन सौ तैंतालीस के फर्स्ट के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और आपकी लिपि क्या होगी? देवनागरी। तीनों पॉइंट बताया है। अभी भी यहाँ पर डाउट है कि जब हम जवाब देंगे तभी आप सही दोगे, मतलब ऑप्शन आपका हो जाएगा बी नंबर, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर दिया है गद्यांश। गद्यांश को हम लोग आज स्किप कर देते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। छोटा गद्यांश भी था, महात्मा गांधी के बारे में आपको दिया गया है और आसानी से महात्मा गांधी के बारे में आप लोग बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो छियालीस का ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर ऑप्शन आपका बनेगा कौन सा? तो ऑप्शन बन जाएगा आपका सी नंबर, ठीक है, मुंशी प्रेमचंद, ठीक है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। आते हैं अगले प्रश्न को, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है गोदान द्वारा लिखा गया है, गोदान द्वारा लिखा गया है, यहाँ पर सैंतालीस का जवाब देना है। चलिए गोदान बताइए क्या हो जाएगा। चलिए गोदान कह रहे हैं प्रेमचंद का है, तो बिल्कुल सही है, प्रेमचंद आपका हो जाएगा, मुंशी प्रेमचंद के द्वारा आपका लिखा गया है, है ना। सैंतालीस का जवाब लगभग सभी का सही होना चाहिए क्योंकि आपने पढ़ा भी होगा। हमने आपको बताया था कि मुंशी प्रेमचंद की बहुत आपकी उपन्यास रचनाएं हैं, जैसे इनके उपन्यास में रंगभूमि, कर्मभूमि, निर्मला, सेवा सदन, प्रेमाश्रय, कायाकल्प, गबन और मंगलसूत्र। हम लोग स्टाफ कहाँ पर लिए हैं? मंगलसूत्र पर लिए हैं। कहाँ पर लिए हैं? मंगलसूत्र पर लिए हैं। अब ये मंगलसूत्र से क्वेश्चन बनता है कि कौन सा उपन्यास है जो मुंशी प्रेमचंद का अधूरा उपन्यास है, कौन है? तो आपका मंगलसूत्र है ना। किसी के गले में मंगलसूत्र अगर पड़ जाता है तो वहां से उसकी शादी होती है, और माना कि मंगलसूत्र पड़ रहा है और वहां से लड़की दफा हो गई, अधूरा हो गया। यहां से आपको पॉइंट याद रहेगा मंगलसूत्र, है ना, यही जीवन को बनाता है और यही जीवन को बिगाड़ देगा। तो यहाँ पर मंगलसूत्र हो गया ना, मतलब मंगलसूत्र इनका क्या है? अधूरा है। और याद रखिए ये जो पूरा किया था इनके पुत्र ने पूरा किया था, ठीक है, इसे इनके पुत्र ने पूरा किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, मधुशाला के लेखक कौन है? मधुशाला के लेखक कौन है? चलिए मधुशाला की वजह से ही देखा जाए ये आपके बहुत ही प्रसिद्ध हो गए हैं, कौन? तो आपके ऑप्शन सी हो जाएगा आपके हरिवंश राय बच्चन। हरिवंश राय बच्चन, मधुशाला, मधुकलश, है ना, ये इनकी बहुत ही प्रसिद्ध रचना है। क्या भूलूं क्या याद करूं, है ना, दस द्वार से सोपान तक, ये इनकी बहुत ही ऐसी रचनाएं हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, यामा की रचयिता हैं, यामा की रचयिता कौन सी हैं? चलिए यहाँ पर देना है सही कौन सा हो जाएगा। चलिए यहाँ पर आ चुका है, कह रहे यामा बनेगा आपके महादेवी वर्मा की, तो हम आपके ऑप्शन पर लॉक कर देते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा महादेवी वर्मा हो जाएगा। महादेवी वर्मा की हमने आपको बहुत बताया है कि निहार, रश्मि, नीरजा, सांदगी, दीप शिखा, ये बहुत इनकी आपकी हैं, है ना, बहुत इनकी रचनाएं जो कि आपकी पूछी जाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित आपकी होती हैं? जो आपकी आंचलिक रचनाएं होती हैं, आंचलिक रचनाएं हैं वो आपकी संबंधित कहाँ से होती हैं? यहाँ पर देना है 50 नंबर में और लॉक करना है, ऑप्शन कौन सा बनेगा? तो याद रखिए क्षेत्र विशेष से। कहां से? क्षेत्र विशेष से। मतलब क्षेत्र विशेष मतलब क्या होता है? कह सकते हैं कि एक विशेष क्षेत्र से, विशेष सामाजिक से, विशेष आर्थिक से, विशेष राजनीतिक से, विशेष धार्मिक जीवन के साथ साथ बोली, संस्कृति आदि का वर्णन होता है आंचलिक रचनाओं के माध्यम से। ठीक है, अगर हम आपसे बात करें कि जो आंचलिक आपके रचनाकार हैं, लिखने वाले कौन थे, तो आपके फणीश्वरनाथ रेणु, इन्हीं का नाम सबसे पहले लिया जाता है। इनकी एक रचना है मैला आंचल, जिनकी वजह से ये बहुत ही प्रसिद्ध हुए थे। मैला आंचल ये आपके आंचलिक उपन्यासकार है, किनका? फणीश्वरनाथ रेणु का है। वैसे देखा जाए फणीश्वरनाथ रेणु भी हैं, नागार्जुन नाम सुना होगा, नागार्जुन भी आपके आंचलिक रचनाएं किया करते हैं, मतलब लिखते हैं। तो कुल मिला के ये कंप्लीट होता है आपका हिंदी का टेस्ट। जो क्लास होती है डेली होती है कितने बजे, तो आपकी क्लास होती है ये आपकी डेली रात साढ़े आठ बजे फिक्स क्लास। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, सभी को जय हिंद।